हेलो दोस्तों, बैंक में पैसा रखने के कुछ फ़ायदे भी होते हैं और उसके साथ साथ कुछ नुकसान भी होते हैं। तो आज हम डिस्कस करेंगे जो आप Cash Withdrawal करते हैं या फिर Cash जमा करवाते हैं या फिर आप Digital Transactions करते हैं तो आपकी क्या लिमिट्स हैं, इस बारे में डिस्कस करेंगे कि अगर आप ज़्यादा पैसा जमा करते हैं तो आपकी क्या लिमिट है जो कि Income Tax जो हमारा डिपार्टमेंट है उससे नोटिस ना आए। तो आशीष जी, सबसे पहला क्वेश्चन कि काफ़ी लोग Digital Transactions करते हैं Bank Account के अंदर, तो कितने पैसे तक हम Digital Transactions कर सकते हैं और कितना हम विड्रॉ कर सकते हैं ताकि हमारी Income Tax डिपार्टमेंट से कोई दिक्कत ना हो।
बिल्कुल विनय जी, काफ़ी कश्मकश लोगों में बनी रहती है, कंफ्यूजन रहता है। कुछ लोगों को तो ऐसा लगता है कि पाँच लाख से ज़्यादा Cash हम Saving Account में रख ही नहीं सकते हैं। सच तो ये है कि लोगों को इसमें कई तरह की आशंकाएं हैं, कई तरह के क्वेश्चंस रहते हैं। कुछ लोगों को तो ये भी लगता है कि अगर पाँच लाख से ज़्यादा अगर उन्होंने अपने अकाउंट में रखा तो Income Tax डिपार्टमेंट की तरफ से नोटिस आ जाएगा। तो आज उन सभी शंकाओं को हम दूर करेंगे, वीडियो के अंत तक बने रहें। इसके अलावा काफ़ी और बातें जानेंगे जो आप डे टू डे रूटीन में कर देते हैं कुछ नॉलेज के अभाव में, और बाद में आपको समस्याओं का सामना करना पड़ता है। और अभी आपने जैसे डिजिटल की बात करी विनय जी, डिजिटल चलन काफी ज्यादा हो चुका है, छोटे-छोटे अमाउंट में लोग ट्रांसफर करते हैं, एक मुश्त पैसा अपना जमा करवाते हैं। डिजिटल की अगर हम बात करें विनय, जैसे चेक के माध्यम से, नेट बैंकिंग के माध्यम से अगर आप अपना पैसा जमा करवाते हैं, Income Tax डिपार्टमेंट की तरफ से एक लिमिट रखी गई है दस लाख रुपए की। बैंक में जैसे ही आपके दस लाख रुपए से ज्यादा आपके अकाउंट में पैसा आता है, अगर उस पर टीडीएस नहीं कटा हुआ है तो उस केस में बैंक उस अमाउंट को income tax department AIS form, अभी तो सारी एंट्री आपके पैन नंबर के अकॉर्डिंग ट्रैक हो जाती है, तो बिल्कुल उसको बता दिया जाता है Income Tax डिपार्टमेंट को। Income Tax डिपार्टमेंट आपके रिटर्न को देखता है जो आपने पास्ट में फाइल किए हैं, अगर उसमें कुछ मिसमैच मिलता है कि आपकी इतनी इनकम नहीं है तो उस केस में बिल्कुल आपको Income Tax डिपार्टमेंट को समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। और इसके अलावा विड्रॉ की अगर बात करें तो विड्रॉ के लिए इतना कुछ परेशान होने की जरूरत नहीं है, सिर्फ जो क्रेडिट आपके अकाउंट में होता है उसको मान लिया जाता है। अगर आप उसको एक्सप्लेन नहीं करते हैं तो उस केस में जो पैसा आया आपके अकाउंट में उसको आपका इनकम मान ली जाएगी, चाहे आपने किसी पर्पज के लिए उसको रखा हो अपने अकाउंट में, और उस पर आपको टैक्स देना बन सकता है। इसलिए आपको ध्यान रखना है। अभी हम वीडियो के माध्यम से जानेंगे कैसे अपने अकाउंट को आप मैनेज करें ताकि आपको कोई समस्या भी ना हो और आपका पैसा भी बैंक में सुरक्षित रहे। विनय जी,
बहुत बढ़िया आशीष। तो यहाँ पे अब मैं बात करना चाहूँगा कि जैसे Cash जो है, काफ़ी लोग काफ़ी Cash Withdraw करते हैं या फिर Cash जो कि बिजनेसमैन है वो जमा भी करवाते हैं, तो इसकी क्या लिमिट रहेगी हमारे लिए?
Cash के लिए कुछ अलग से Income Tax विभाग की तरफ से कुछ अलग से रूलिंग नहीं आई है कि जिसमें आपको कोई लिमिट रखी जाएगी। आपकी ओवरऑल दस लाख की क्रेडिट की लिमिट रखी गई है, पर Cash में आपको कुछ बातों का ध्यान रखना होता है, खासकर जब आप अपना पैसा जमा करवाते हैं। जैसे ही आप पचास हजार से ज्यादा अपने अकाउंट में पैसा जमा करवाएंगे तो बैंक आपसे पैन नंबर मांगता है और वही बिल्कुल आपका ट्रैक हो जाता है कि आप बैंक में कैश जमा करवा रहे हैं। उसी की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए काफी लोग स्मार्टली 49,000 के आसपास मल्टीपल टाइम जमा करवाते हैं कैश को, अगर हम बात करें अकाउंट में। तो Income Tax डिपार्टमेंट को भी ये बात का पता है, तो उसी को ध्यान में रखते हुए नई रूलिंग के हिसाब से Income Tax डिपार्टमेंट ने बैंक को बता दिया है कि जैसे ही किसी के अकाउंट में अगर आप बिलो 60 ईयर्स हैं तो उस केस में अगर आप 2.5 लाख से ज़्यादा अपना कुछ कैश जमा करवाते हैं या कैश निकलवाते हैं, एक मुश्त की अगर हम बात करें या कंबाइन की अगर हम बात करें, तो उस केस में बैंक Income Tax डिपार्टमेंट को बता देता है कि इस पैन नंबर के अगेंस्ट कुछ कैश की ट्रांजैक्शन हुई है और उस केस में हो सकता है Income Tax डिपार्टमेंट आपको क्वेरी करे कि क्या रीजन है, क्यों आपने इतने बड़े अमाउंट को आपने विड्रॉ किया। और वहीं सीनियर सिटीजन के लिए 5 लाख तक के लिए बिल्कुल पूछताछ की जा सकती है और उस केस में एक्सप्लेन ना करने पे, जैसा मैंने बोला, वो पूरी इनकम आपकी मान ली जाती है और उस केस में आपको टैक्स देनदारी बनती है और उसके अलावा आपको कुछ पेनल्टी का सामना भी करना पड़ सकता है। विनय जी।
तो अब यहाँ पे मैं बात करता हूँ कि जैसे ये नॉर्मल है कि फ्रेंड से पैसा ले लिया या फिर फैमिली मेम्बर हैं उनसे पैसा लेके आप अपने Bank Account में डलवा देते हैं जब आपको ज़रूरत पड़ती है। तो उस केस में मुझे क्या वरिड होना चाहिए कि अगर मैंने उनसे पैसा लिया है तो मुझे Income Tax का नोटिस आ सकता है या फिर मुझे इससे कोई दिक्कत नहीं होगी?
बिल्कुल विनय जी, लिमिट हमारी सेम है। 10 लाख से ज़्यादा अगर आपके अकाउंट में क्रेडिट होता है तो वो High value transactions काउंट हो जाता है आपके Saving Account में और उस केस में Income Tax डिपार्टमेंट को सूचना दे दी जाती है। तो आप जो पैसा अपने फ्रेंड को देते हैं उसमें आपको कोई परेशान होने की जरूरत नहीं है। सिर्फ और सिर्फ आपको ये समझना है जो पैसा आप लेते हैं उसका पर्पस क्या है। और जैसा मैंने बोला, अगर आपने कुछ समय के लिए उधार लिया है अपने फ्रेंड से तो उस केस में आप ध्यान रखें, क्योंकि कुछ बातें हैं जो अगर आप ध्यान रखेंगे तो आपको फ्यूचर में समस्या नहीं होगी। तो फ्रेंड से अगर आप पैसा अपने अकाउंट में ले रहे हैं, घर खरीदने के लिए ले रहे हैं या किसी नीड की इमरजेंसी की वजह से ले रहे हैं, तो आप इंश्योर करें वो पैसा आप ऑनलाइन माध्यम से ही उसके अकाउंट में वापस ट्रांसफर करें, ताकि अगर Income Tax डिपार्टमेंट की कोई क्वेरी आती है तो उस केस में आप उनको बता पाएं कि जिस अकाउंट से आपने पैसे लिए थे उसी अकाउंट में आपने वापस किए हैं और वो एक आपका एक किस्म का लोन था। तो अगर अमाउंट ज़्यादा है, अगर हम बात करें High value transaction है, तो उस केस में आपके लिए बेटर रहेगा सौ रुपये के स्टाम्प पेपर पे नोटरी करवा के आप उसमें स्टेटमेंट लिखवा दें कि आप अपने फ्रेंड से इतना पैसा उधार ले रहे हैं और आप इसको वापस भी करेंगे। तो ये आप प्रूफ भी दिखा सकते हैं Income Tax डिपार्टमेंट को, जो बाद में आपको समस्याओं से बचा सकता है। Relative से पैसे लेते हैं विनय जी, तो Relative में तो काफी Relative gift की डेफिनेशन में भी आते हैं, क्योंकि अगर आप अपने माता-पिता से, अपने माता-पिता के जो आगे फैमिली मेंबर्स हैं, मामा की बात करें, मौसी की बात करें, और वहीं अगर हम आपके पत्नी पक्ष के फैमिली की बात करें, वहां से भी अगर आपको पैसा कुछ मिलता है gift के तौर पे, और हमारी घर की लक्ष्मियों को तो काफी ज्यादा पैसा मिलता है एक शुभकामनाओं के द्वारा जब हम किसी के घर जाते हैं, तो उस केस में अगर बड़ा अमाउंट आपको मिलता है, Relative से मिलता है, तो आपके लिए खुशी की बात यह है कि वो पैसा आपका tax free होता है, क्योंकि gift आपको जो मिला है Relative से वो tax free की डेफिनेशन में आता है, तो वहां पर आप इंश्योर कर लें। अगर आपने High value transactions की है, वहीं अगर आपने कुछ लाखों में ट्रांजेक्शन करी है, कुछ पैसा आपको मिला है, तो सबसे अच्छी बात तो ये है कि आपका पैसा पूरा का पूरा tax free है, पर आप एक gift डीड जरूर बनवा लें, क्योंकि उससे ये होगा कि आप प्रूव कर पाएंगे Income Tax डिपार्टमेंट को कि ये पैसा आपको gift के रूप में मिला है, और वो gift डीड जो आप बनवाएंगे बिल्कुल सौ रुपए के स्टाम्प पेपर पे नोटरी करवा के आप अपने पास रिकॉर्ड में रख सकते हैं, उसको स्कैन करके अपने रिकॉर्ड में रखेंगे ताकि वो खोए भी ना, और उसको जब भी जरूरत पड़ता है, और पिछले तीन से चार साल का आप रिकॉर्ड मेंटेन करेंगे, क्योंकि उससे पीछे की स्क्रूटनी आपको नहीं आती है, तो तीन से चार साल का आप रिकॉर्ड मेंटेन करेंगे और Income Tax डिपार्टमेंट को जो है वो आप शो करके बता सकते हैं कि gift में पैसा मिला है। विनय जी,
अब मैं यहाँ बात करूंगा कि एनआरआई, जैसे जो लोग बाहर रहते हैं, वो काफ़ी अमाउंट के अंदर पैसा जो है अपनी वाइफ के अकाउंट में या फिर फैमिली मेम्बर के अकाउंट में काफ़ी जमा करते हैं या फिर NRI अकाउंट के अंदर भी जमा करते हैं, तो क्या उनको वरीड होना चाहिए और उस केस में मुझे किन बातों का ध्यान रखना चाहिए?
एक और चीज बताना चाहूंगा इसका आंसर करने से पहले, अभी भी कुछ लोगों में दुविधा बनी हुई है कि पांच लाख से ज्यादा पैसा मैं अपने Saving Account में जमा नहीं करवाऊंगा, तो उनको ये क्लैरिफाई करना चाहूंगा कि उसका रीजन जो लोग देते हैं उसका रीजन साफ-साफ ये है कि DICGC के तहत आपको आपके अकाउंट में सेविंग में, एफडी में, इंटरेस्ट, इन सबको मिला के पांच लाख का आपको इंश्योरेंस प्रदान होता है। अगर बैंक डिफॉल्ट करता है, हालांकि अगर आपका बैंक आरबीआई के अंतर्गत आता है तो उस केस में डिफॉल्ट के चांसेस कम हो जाते हैं। और आप कमेंट करके भी अपना बैंक का नाम लिखेंगे तो हमारी टीम आपको बता देगी कि आपका बैंक सिक्योर है या नहीं है, DICGC के अंतर्गत आता है या नहीं आता है। तो पांच लाख की जो मिथ बनी हुई है वो DICGC को लेकर बनी हुई है कि अगर बैंक डिफॉल्ट करता है तो पांच लाख का पैसा आपका सुरक्षित आपके हाथों में इंश्योरेंस के माध्यम से नब्बे दिन के अंदर अंदर आपका आ जाएगा, पर अकाउंट में कुछ पैसा रखने की लिमिट नहीं है, आप कितना भी पैसा रख सकते हैं। और बाकी जैसे मैंने बोला बैंक आपका अच्छा है, आप कमेंट सेक्शन के माध्यम से हमसे पूछ भी सकते हैं, तो आप बेफिक्र अपना पैसा रखें, रिकॉर्ड अच्छे से मेंटेन करें। अब बात करते हैं आपके विनय जी क्वेश्चन की, बाहर से पैसा अगर आप भिजवाते हैं, बिल्कुल विनय जी ये काफी ज्यादा लोग करते हैं अपने वाइफ के अकाउंट में। इनफैक्ट काफी लोग तो बाहर से क्या, अगर एक शहर से गांव में अपने पेरेंट्स को पैसा भिजवाते हैं दिनचर्या के लिए, तो उस केस में ये भी आप इंश्योर कर लें, क्योंकि वो उनको भी नॉलेज के अभाव में gift डीड तो नहीं करवाते हैं। अगर आप एक High value transactions कर रहे हैं, एक मुश्त पैसा काफी ज्यादा भेज रहे हैं, तो इंश्योर करें gift डीड बनवाएं। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो बेटर रहेगा आपके लिए कि आप NRE/NRO account खुलवाएं। अगर आप विदेश में रहते हैं तो उस केस में आप अपने अकाउंट में पैसा भिजवाएंगे और आपकी बीबी या उनको ज्वाइंट होल्डर बनवा सकते हैं या उनको आपका डेबिट कार्ड दे सकते हैं और वहां से आप अपना पैसा ट्रांसफर करेंगे gift डीड के माध्यम से, तो बेटर रहेगा। तो gift डीड आप इंश्योर कर लें जब भी आप एक मुश्त काफी ज्यादा पैसा ट्रांसफर कराते हैं। और वहीं अगर पेरेंट्स की बात करें तो पेरेंट्स को आप पैसा ट्रांसफर करते हैं वो tax free रहता है, उसमें आपको ज्यादा कुछ प्रॉब्लम नहीं सामना करना पड़ता। विनय जी,
तो अब मैं जाते जाते आप बात करना चाहूँगा कि जो स्मॉल बिजनेसमैन है उसकी डेली बेसिस पे कैश ट्रांजैक्शंस, काफ़ी कैश आता भी है, UPI के माध्यम से उनके अकाउंट में पैसा आता है, तो उन केस में उनको क्या करना चाहिए जिससे Income Tax पे नोटिस ना आए?
काफ़ी लोग UPI का बिजनेस भी करते हैं विनय जी, काफ़ी ज़्यादा ट्रांजैक्शंस करते हैं डेली बेसिस पे कैश में, तो उसके लिए 10 लाख की लिमिट है हमारी Saving Account के, पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इस बात का ध्यान रखा है कि आप डेली बेसिस पे काफ़ी ज़्यादा निकासी और जमा करवाते हैं अगर आप बिजनेस होल्ड करते हैं, तो उस केस में एडवाइस ये रहेगी कि आप अपना करंट अकाउंट में ट्रांजेक्शन करें, क्योंकि वहां पर आपकी लिमिट 50 लाख रुपीस की हो जाती है 10 लाख के कंपैरिजन में। तो Saving Account आप यू नहीं यूज करेंगे, ये आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा 50 लाख की आपकी लिमिट हो जाएगी। उसके अलावा ये भी नहीं है कि आपको 50 लाख पे टैक्स देना है, क्योंकि वहां पर आप Income Tax के रूल का यूज करके अपना Income Tax पूरा का पूरा भी बचा सकते हैं। उसका हम एक डिटेल वीडियो भी लेके आएंगे कि आप बिजनेस इनकम होने के बावजूद कौन से ऐसे सेक्शंस हैं जिसके अंतर्गत अपना आप टैक्स बचा पाएंगे। तो बिल्कुल आपके लिए करंट अकाउंट यूज करना है, और जो भी आपका प्रॉफिट होता है विनय जी, आपको ध्यान रखना है कि जो फाइनली आपकी इनपुट कॉस्ट जो भी आपने परचेज किया है उन सबको निकालने के बाद जो आपके मार्जिन मनी बनती है वो आपकी प्रॉफिट कहलाती है। उस प्रॉफिट को आप इंश्योर करें ITR 4 के माध्यम से, बिजनेस इनकम के माध्यम से अपना ITR जरूर फाइल करें, ताकि Income Tax डिपार्टमेंट जब भी आपके ट्रांजैक्शन ट्रैक करे तो आप बता पाएं कि आपने किस पर्पस के लिए अपनी ट्रांजैक्शंस करी है और अपने रिकॉर्ड्स को वेल मेंटेन करें, तो आपको किसी प्रकार की समस्या नहीं होगी विनय जी।
बहुत बढ़िया आशीष, तो ये वीडियो था कैश ट्रांजैक्शन और आप बैंक में जो पैसा रखते हैं उससे रिलेटेड। अगर आपका फिर भी कोई क्वेश्चन है तो कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। आज का वीडियो यही खत्म करते हैं, धन्यवाद।